Hello guys, latesttechnews में आपका स्वागत है और आज मैं आपको बताने वाला हूँ epfo की वेबसाइट पे काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आ चुके हैं। तो आपको बैलेंस किस तरह से चेक करना है, तो सबसे पहले आपको epfo की वेबसाइट पे लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए आपको epfo टाइप करके फर्स्ट वाले लिंक पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद ई पासबुक पे आपको जाके ई पासबुक पे जाते ही आपको यहाँ पे यूएन नंबर और पासवर्ड पूछेगा, जो कि आप अपना पर्सनल यूज पासवर्ड डाल सकते हो और और यहाँ पे आप कैप्चा भी फिल कर सकते हो। यहाँ पे कैप्चा फिल करते ही आपको साइन इन करना है और साइन इन करते ही आप अपने लॉगिन पैनल पे आ जाओगे और उसके अंदर आते ही आपको काफ़ी ज़्यादा चेंजेस देखने मिलने वाला है। इस बार आपको गवर्नमेंट ने काफ़ी ज़्यादा चेंजेस कर रखा है इसके अंदर। तो जैसे लोडिंग होते ही आपको यहाँ पे देखने मिलेगा काफ़ी अलग यूआई। यहाँ पे चार्ट के ज़रिए आपको अलग-अलग डेटा आपको शो करने देखने मिल रहा है। यहाँ पे जैसे epfo कंट्रीब्यूशन समरी यहाँ पे बताया, यहाँ पे टोटल आपको बताया गया है और आपका करंट इस्टेब्लिश डिटेल जो है, जो आप करंट कंपनी में काम कर रहे हो उसका करंट डिटेल आपको यहाँ पे देखने मिलेगा नीचे। उसी के साथ मेंबर वाइज बैलेंस आप चेक कर सकते हो, आप कौन-कौन से कंपनी में कितने कितने साल काम किए हो, वहाँ से आप यहाँ से मेंबर वाइज बैलेंस में जाके आप चेक कर सकते हो, ड्रॉप डाउन दिया हुआ है। और उसी के साथ आपको प्रोफाइल है, पासबुक है, क्लेम, सर्विस हिस्ट्री और कैलकुलेटर्स भी दिया हुआ है। प्रोफाइल पे जाने के बाद आप अपना पूरा प्रोफाइल चेक कर सकते हो, आपका पूरा जो भी के वाई सी डिटेल्स है वो सारे ही आपको देखने मिलेगा। उसके बाद आपका पासबुक है, पासबुक पे जाते ही आप देखोगे अलग-अलग चार्ट के ज़रिए बताया गया है आपका कितना कंट्रीब्यूशन हुआ है। तो आप अपने पासबुक का ओवरव्यू यहाँ से देख सकते हो और नीचे स्क्रॉल करते ही आप अपना पूरा डिटेल देख सकते हो, जो कि आप कोई भी कंपनी में काम करते हो उसका कंट्रीब्यूशन कितना हुआ है यहाँ पे। और इसके साथ आप पीडीएफ में भी डाउनलोड कर सकते हो और इसको एक्सपोर्ट कर सकते हो पीडीएफ में। यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं मेंबर आईडी, आपको जिसका भी देखना हो, देखना है कंट्रीब्यूशन कितना हुआ है। काफ़ी अच्छा यूज़र इंटरफेस बना दिया गया है इस बार गवर्नमेंट की तरफ से। और यहाँ पे आप, आप क्या क्लेम पे जाके आप क्लेम चेक कर सकते हो, आपने टोटल क्लेम कितने बार किया है, टोटल अप्रूवल कितना हुआ है और रिजेक्ट कितना हुआ है। यहाँ से आप अपना क्लेम स्टेटस चेक कर सकते हो, आपने कितने बार क्लेम किया है और कितना पेंडिंग है और कितना क्लेम सेटल हुआ है। काफ़ी अच्छा यूआई यहाँ पे देखने मिल रहा है और यहाँ पे ग्राफ के ज़रिए बताया जा रहा है किस तरह से आपने क्लेम किया है और किस तरह से रिजेक्ट हुआ है। यहाँ पे सर्विस हिस्ट्री पे जाते ही आपको पूरे कंपनी का आपको मेंबर आईडी का डेटा देखने मिलेगा, जो कि आपने जिस जिस भी कंपनी में आपने काम किया है वो सारे आपको सर्विस हिस्ट्री में डेटा देखने मिलेगा।
और यहाँ पे आप क्लिक करते ही सर्विस अपनी कंट्रीब्यूशन समरी में आप चेक कर सकते हो। और यहाँ यहाँ पे कैलकुलेटर भी है, इस कैलकुलेटर पे क्लिक करके आप कैलकुलेट कर सकते हो आपको कितना अमाउंट मिल रहा है और कितना इंटरेस्ट है, उस कैलकुलेटर से आप कैलकुलेट कर सकते हो। अगर ये आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thanks for watching.